नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका DAHMAN G.K CLASSES में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों कैसे हो? उम्मीद है आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। अभी सेकंड ग्रेड की एग्ज़ाम आने वाली है। तो दोस्तों आज के हम टॉपिक में सेकंड ग्रेड के जो सामाजिक विज्ञान जो विषय है सेकंड पेपर, उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन पढ़ेंगे। तो चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। शंख शिल्प, शंख शिल्प जो है, शंख शिल्प के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? शंख शिल्प के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? शंख शिल्प के लिए हड़प्पा सभ्यता का ऐसा कौन सा स्थान है जो शंख शिल्प के लिए जाना जाता है, शंख शिल्प के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ये है नागेश्वर। कहाँ पर है? गुजरात में है। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता का वह स्थल जो शंख शिल्प के लिए जाना जाता है तो कौन सा है? नागेश्वर। तो कहाँ पर है? गुजरात में। ऋग्वेद की ऋचाओं का पाठ कौन करता है? ऋग्वेद की ऋचाओं का पाठ करने वाले को क्या कहा जाता है? ऋग्वेद की ऋचाओं का पाठ करने वाले को क्या कहा जाता है? दोस्तों होता या होतर कहा जाता है। ठीक है, ऋग्वेद की ऋचाओं का पाठ करने वाले को होता या होतर कहा जाता है। मुगल काल में सर्वाधिक सूबों की संख्या को कौन से बादशाह के टाइम में थी? ठीक है, मुगल काल में सर्वाधिक सूबे थे वो को किस शासक के टाइम में सर्वाधिक सूबे थे? तो दोस्तों शाहजहां के टाइम में, मुगल काल में शाहजहां जो था उसके समय में सर्वाधिक सूबे थे मुगल काल में थे। कितने थे? 22 सूबे थे। कितने थे? मुगल काल में शाहजहां के समय में 22 सूबे थे जो कि सर्वाधिक थे। पुरंदर की संधि, पुरंदर की संधि किस किस के बीच होती है? पुरंदर की जो संधि होती है दोस्तों वो शिवाजी, छत्रपति शिवाजी और जयसिंह के बीच होती है। ठीक है, शिवाजी और जयसिंह के बीच पुरंदर की संधि कब होती है और कब होती है? तो दोस्तों ये होती है 11 जून 1665 ईस्वी को। ठीक है, पुरंदर की संधि कब होती है? 11 जून 1665। किस किस के बीच होती है? छत्रपति शिवाजी और जयसिंह के बीच होती है। अकबर ने दीन ए इलाही की घोषणा कब की? अकबर ने एक नया धर्म चलाया था और उस धर्म का नाम है दीन ए इलाही। तो अकबर ने दीन ए इलाही धर्म की घोषणा कब की? तो अकबर ने दीन ए इलाही धर्म की घोषणा की थी 1582 में। 1582 ईस्वी में अकबर ने दीन इलाही की घोषणा की थी। ठीक है, प्रावदा समाचार पत्र, प्रावदा समाचार पत्र किसने निकाला, कौन इससे संबंधित था? तो दोस्तों प्रावदा समाचार पत्र लेनिन ने निकाला था। और कब निकाला था? 1912 में। किसने निकाला? लेनिन, और 1912 में निकाला था। लेनिन कौन था? लेनिन रूस, जो अभी सोवियत संघ था रूस, उसमें क्रांति जो साम्यवादी क्रांति हुई उसका प्रणेता था लेनिन।
आय के चक्राकार प्रवाह का सिद्धांत किसने दिया? आय का चक्राकार प्रवाह का सिद्धांत किसने दिया? फ्रेंकाइज क्विजने ने। किसने? फ्रेंकाइज क्विजने ने आय का चक्राकार सिद्धांत दिया। हरित लेखांकन किससे संबंधित है? हरित लेखांकन किससे संबंधित है? पर्यावरण की हानि। पर्यावरण की हानि का मतलब है हरित लेखांकन का संबंध किससे है? पर्यावरण की हानि से। जीवन की भौतिक गुणवत्ता सूचकांक का प्रतिपादन किसने किया? जीवन की भौतिक गुणवत्ता सूचकांक का प्रतिपादन किसने किया दोस्तों? मोरिस डी मोरिस ने। किसने? मोरिस डी मोरिस ने क्या किया? जीवन की भौतिक गुणवत्ता सूचकांक का प्रतिपादन किया। भारत में ई अमृत पोर्टल किससे संबंधित है? भारत में ई अमृत पोर्टल किससे संबंधित है दोस्तों? इलेक्ट्रिक वाहन सूचना, इलेक्ट्रिक वाहन सूचना से संबंधित है ई अमृत पोर्टल। ठीक है, आगे चलते हैं। शिमला समझौता कब होता है? भारत और पाकिस्तान के बीच होता है। कब होता है? उन्नीस सौ बहत्तर में होता है। ठीक है, शिमला समझौता कब होता है? भारत और पाकिस्तान के मध्य होता है। कब होता है? 1972 में शिमला समझौता है भारत और पाकिस्तान के बीच। अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख का सिद्धांत किसने दिया? बेंथम ने। किसने दिया? बेंथम ने कहा अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख। गीता के अनुसार कर्मयोग क्या है? गीता के अनुसार कर्मयोग क्या है? गीता के अनुसार कर्मयोग है कामना रहित कर्म, निष्काम कर्म, कर्म करते रहो, फल की चिंता मत करो। ठीक है, वैसे ही तैयारी करते रहो, पढ़ते रहो और फल की चिंता मत करो। बौद्ध दर्शन का आत्मा संबंधी सिद्धांत क्या है? बौद्ध धर्म का जो आत्मा संबंधी सिद्धांत है वो क्या कहता है कि बौद्ध धर्म कहता है अनात्मवाद है। क्या? अनात्मवाद। ठीक है, सोशल चेंज पुस्तक का लेखक कौन है? सोशल चेंज, सोशल चेंज नामक पुस्तक का लेखक कौन है? डब्ल्यू एफ ओगबर्न। कौन है? W F Ogburn. जाति वर्ग व्यवसाय, जाति वर्ग व्यवसाय पुस्तक है, इस पुस्तक के लेखक है जी एस घुरिये। कौन है? जी एस घुरिये। जाति वर्ग और व्यवसाय पुस्तक के लेखक हैं जी एस घुरिये। अंतिम पुरुषार्थ कौन सा है? अंतिम पुरुषार्थ, पुरुषार्थ कौन सा है? अंतिम पुरुषार्थ है दोस्तों मोक्ष, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। तो लास्ट का कौन सा है? मोक्ष। ठीक है, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा यानी कि भूमध्य रेखा और जीरो डिग्री देशांतर रेखा एक दूसरे को कहां पर काटती हैं? तो दोस्तों भूमध्य रेखा यानी कि जीरो डिग्री अक्षांश रेखा और जीरो डिग्री देशांतर रेखा एक दूसरे को काटती हैं अटलांटिक महासागर में। कहां पर है? अटलांटिक महासागर में दोनों रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं। भारत में औद्योगिकरण की, आधुनिक औद्योगिकरण की शुरुआत भारत में कब मानी जाती है दोस्तों? भारत में <coughs> आधुनिक औद्योगिकरण की शुरुआत मानी जाती है टिस्को इस्पात संयंत्र की स्थापना से। और टिस्को इस्पात संयंत्र की स्थापना कब होती है? 1907 में। और टिस्को का मतलब है Tata iron and steel, Tata iron and steel company लिमिटेड, ठीक है, Tata iron and steel company limited, जो कि कहां पर है? झारखंड में। कहां पर है? झारखंड में स्थित है। दोस्तों आज का टॉपिक आपको कैसा लगा, ये क्वेश्चन कैसे लगे, कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।